आज मैंने दस घंटे की पूरी पढ़ाई कर ली थी और दस बजे मैं सोने चली गई थी, बट अभी बज रहे हैं साढ़े बारह रात के और ये है मेरा सब कुछ तैयार था। मैं काफ़ी टाइम तक लेटी भी थी, बट मुझे नींद नहीं आई, पता नहीं क्यों, क्योंकि बट आज मैंने पूरा दिन पढ़ाई भी करी थी दस घंटे की पूरे पूरे। एंड मैंने सोचा था दस बजे सो जाऊंगी, मॉर्निंग में जल्दी उठ जाऊंगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मैं दस बजे से सोई रही, साढ़े बारह बज गए, बट मुझे नींद नहीं आई। तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं, पढ़ाई कर लेते हैं। तो फिर कल मंडे भी होने वाला था, तो फिर बाल धुलना था क्योंकि मेरा फास्ट रहेगा। तो मैंने सोचा ऑयल लगा लेते हैं बाल में, थोड़ा सर भी दर्द हो रहा था, बट मैं उसमें बालों में ऑयल करना भूल गई थी। तो मैंने सोचा चलो पहले बालों में तेल लगाते हैं, उसके बाद फिर पढ़ाई करेंगे। तो अभी मैं ऑयल कर रही हूँ बालों में। और कौन बताना सभी लोग कि कौन अपने हाथों से तेल लगाता है या फिर अपने मम्मी या छोटी या बड़ी सिस्टर से लगवाता है, तो ये चीज़ ज़रूर कमेंट में करना, क्योंकि ये चीज़ जो होती है ना बहुत दिल के करीब होती है, बहुत सब मिस करते हैं जब एक दूसरे से दूर चले जाते हैं तो। बट जब आप पढ़ाई करने कहीं चले जाते हो तो आप सब कुछ मिस करते हो, क्योंकि मैं जानती हूँ। और बस हो गया था, मेरे बालों में तेल लग गया था और मेरा बाल देखो पीछे से कैसे उड़ रहा है। और ऐसे बहुत सारे बाल भी टूटते रहते हैं हमेशा। इसके बाद फिर मैंने सोचा चलो पढ़ाई कर लेते हैं। तो पढ़ाई करने बैठती हूँ मैं, तो सबसे पहले एक ग्लास पानी पीती हूँ, क्योंकि अगर आप खाना खाए हो नौ बजे का तो बारह बजे तक भूख तो लगी जाती है वैसे भी। तो भूख तो लगी गई थी, बट कुछ खाना नहीं था क्योंकि साढ़े बारह बज चुके थे और मंडे आ चुका था। तो बस पानी पिया मैंने, फिर पढ़ाई करने लगी। तो मैंने सोचा मैं क्या पढ़ूँ, सोच रही थी, तो मैंने सोचा चलो हिस्ट्री पढ़ लेते हैं, वो भी लूसेंट की बुक से। वैसे मैंने सारे सब्जेक्ट कवर कर लिए हैं और मैं कई लोगों के कमेंट भी आते हैं कि आपके मार्क्स तो ठीक ठाक आ रहे हैं, तो आपने पहले से बहुत कुछ पढ़ रखा होगा और मेरे मार्क्स हैं बढ़ नहीं रहे हैं तो मैं क्या करूँ। तो अगर आपको अब अब तो ज़्यादा टाइम बचा नहीं है पढ़ने के लिए कि आप पढ़ो स्टार्ट करो, बट अगर मैं कहूँ तो आप लोग ऐसे टॉपिक वाइज जो मैराथन कराई जा रही है, जैसे द ऑफिसर्स एकेडमी पे कराया जा रहा है, वहाँ से कर लो। और कल से सचिन सर भी कराएंगे तो आप वहाँ से भी कर लेना सारे मैराथन को। और वो क्लासेस तो मैं भी करूँगी, भले ही मैंने पढ़ लिया है। और आप ये कर सकते हो कि ये लूसेंट की बुक भी आप पढ़ सकते हो अगर आपको पढ़ाई करनी है तो। और वैसे तो बहुत ब्रॉड syllabus है BPSC का, उन्होंने दे रखा है, बट जिन्होंने बहुत पहले से पढ़ रखा है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है, क्योंकि उन्हें बस रिवीजन ही करना रहता है। एंड आज का डे ऐसे ही, ये नाइट है, नाइट ऐसे ही चला जाता है। और काफ़ी टाइम तक पढ़ाई करने के बाद, काफ़ी टाइम नहीं, बस मैंने एक घंटे पूरे पढ़ाई करी थी, फिर मुझे नींद आनी शुरू हो गई थी, तो फिर मैं जाके सो गई थी। और मैंने आज दिन में भी आराम नहीं किया था, तो बस कमर में दर्द होने लगा था। इसी चेयर पे बैठे बैठे आजकल सुबह से शाम हो जाती है, पता ही नहीं चलता। एंड पहले ऐसा होता था कि मैं अपने बेड पे भी बैठ के पढ़ लेती थी, बट इस टाइम मोस्टली मैं ऐसे ही अपने चेयर पे ही, ऐसे स्टडी टेबल पे ही बैठ के पढ़ाई करती रहती हूँ। तो ये हिस्ट्री में पढ़ी थी और मैंने थोड़े से इसके नोट्स भी बना लिए थे जो मुझे लगे कि हाँ डेट वाइज जो पूछा जाता है हमेशा, क्योंकि आधुनिक भारत का जो है वो पूछा ही जाएगा। तो इस तरह से मैंने नोट्स बना लिया था और अभी मैं जा रही थी सोने, तो डेढ़ बज चुके थे, एक घंटे मैंने बताया मैंने पूरी पढ़ाई करी और उस सो के मैं उठ गई थी, माउथ वॉश मैंने कर लिया था। तो बस अभी घर के काम स्टार्ट कर देते हैं और मंडे आ चुका है, मेरा फास्ट भी है और रूम की पूरी सफाई करनी है। एंड फ्रेंड्स बता दूं तो मैंने शाम को अपना किचन भी साफ़ करना मैं भूल गई थी, तो आज पूरा किचन भी साफ़ करना पड़ेगा। आज बहुत सारे काम हैं, वो सारे करने हैं, देन उसके बाद मैं पढ़ाई करूँगी। तो आप व्लॉग में बने रहिएगा। एंड आप लोग बताइएगा कौन-कौन डेली अपने रूम में झाड़ू लगाता है। झाड़ू लगाने के बाद फिर मैं किचन में आ जाती हूँ। देखो गैस कितना गंदा हुआ पड़ा है और बर्तन भी सारे पड़े हुए हैं। पता नहीं क्यों मेरे मूड से ऐसे निकल गया कि मुझे किचन में साफ़ ही नहीं कर पाई शाम को। फिर मुझे याद आता है मॉर्निंग में, तो सबसे पहले मैं अपना गैस को क्लीन करती हूँ ऐसे। एंड इसके बाद फिर मैं कपड़े से इसको पोंछ देती हूँ। पहले साबुन से इसको रगड़ती हूँ जिससे बर्तन धुलते हैं। उसके बाद इधर सफाई करने के बाद फिर बर्तन की सफाई स्टार्ट हो जाती है। इसके बाद मैं बर्तन को साफ़ करती हूँ एंड बर्तन को काफ़ी टाइम लगा था धोने में, क्योंकि सारे बर्तन जो रहते हैं, तवा हो गया जिसमें रोटी रखी जाती है वो, क्योंकि तवा तो मैं डेली धुलती हूँ नहीं हूँ। और आप लोग बताइए जो लोग रूम पे रहते हैं वो लोग कौन डेली का डेली तवा धुलता है और वो जिसमें रोटी रखते हैं ये सब डेली धुलता है। मैं तो नहीं धुल पाती भैया, मुझसे होता नहीं है, मैं ऐसे ही रख देती हूँ।
इसको फिर मैंने करा एंड इसके बाद फिर बर्तन धुलने धुलने चली गई। एक्चुअली यहाँ पे पहले की ये बना नहीं था बर्तन धुलने वाला, ये हम लोगों ने खुद से बनाए हैं थोड़ा सा, क्योंकि बाथरूम में धुलना पड़ता था और धुलने में अच्छा नहीं लगता बाथरूम में। और यहाँ पे मैंने छोटे बर्तन ऊपर ऑर्गेनाइज़ कर दिए हैं और मेरा गैस देखो चमक रहा है एकदम अच्छी तरह से। और आज मुझे घी भी बनाना है जो मैंने कल का निकाल के रखा था, तो इसको भी दोपहर में बनाऊंगी, थोड़ी पढ़ाई वढ़ाई कर लूँगी तब। फिर मैं अपने रूम में आ जाती हूँ तो पोछा लगाने लगती हूँ, क्योंकि झाड़ू तो लगा लिया था बट पोछा नहीं लगाया था। तो आज है मंडे, तो मंडे के दिन थोड़ी सी साफ़ सफाई तो बनती है। अगर आप फास्ट रहोगे तो थोड़ा रूम की भी साफ़ सफाई हो जाएगी, यही सोच के। क्योंकि पहले क्या होता था, पहले संडे को झाड़ू पोछा लगता था, अब मंडे को फास्ट रहता तो मंडे को ही लग जाता है। फिर मैंने पोछा लगाए एंड इसके बाद मैं शावर लिया मैंने। उसके बाद खाने के लिए कुछ बनाया बनाया था मैंने थोड़ी सी कॉफ़ी एंड मूंगफली था। व्रत में यही खा सकते हैं, तो यही मैंने सोचा चलो ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, उसके बाद फिर पढ़ाई करते हैं। तो इसको खाते खाते मैं अपना थोड़ा सा पढ़ाई स्टार्ट कर देती हूँ। आज भी मैंने पढ़ाई करी थी बट आज मैंने कोई टाइमर नहीं सेट किया था, क्योंकि मैं नहीं ऐसे पता नहीं क्यों आज मन ही नहीं किया कि टाइमर चालू करके फिर पढ़ाई करूँ। उसके बाद मैंने सोचा चलो शाम वाला जो बचा हुआ है, रात वाला हिस्ट्री, उसको कंप्लीट करती हूँ। तो फिर मैं पढ़ाई करती हूँ बट हिस्ट्री पूरी तरह से कंप्लीट नहीं होता है। और बस पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो, यही करना है। और जब आप अकेले रहते हो आपको कोई पूछने वाला नहीं रहता, कह सकते हैं, तो आप बस पढ़ाई कर सकते हो। अगर आपको पढ़ाई ना करना रहे ना तो आप बहुत ज़्यादा बोर फील करोगे, क्योंकि ऐसा मैंने फ़ील किया है कई बार। जब कोई एग्ज़ाम नहीं रहता तो पढ़ाई आदमी पाँच छः घंटे कर लेता है, उसके बाद आदमी क्या करे क्या करे, ऐसे बोर फील होता है। तो मेरा तो टाइम अच्छे से अभी कट जा रहा है, क्योंकि मैं पढ़ाई पूरे दिन भर करती हूँ और यूट्यूब भी थोड़ा सा मैनेज कर लेती हूँ टाइम निकाल के। और लास्ट डे अभी कुछ ही दिन बचे हैं बिहार के लिए, तो बस उसी के लिए पूरा डेडिकेशन है कि अच्छे से हो जाए सब कुछ। एंड मैंने जब आज मॉक दे रही थी तो, और पिछले भी मैंने जितने मॉक दिए हैं तो मैंने मैक्सिमम रियलाइज़ किया है कि BPSC ने जितने सारे क्वेश्चन पूछे हैं वही बार-बार सब लोग उठा के दिए हैं। अब पेपर में कैसा आएगा ये तो नहीं पता, बट इन्होंने सभी लोगों ने ऐसे ही किया है और मैं वही कर रही हूँ, क्योंकि जब मैं पढ़ रही हूँ और मुझे वही सेम टू सेम क्वेश्चन ऐसे मॉक टेस्ट में मिल जाते हैं तो ये होता है कि हाँ चलो अच्छा मैंने पढ़ लिया था, मेरा सही हो गया, एंड एग्ज़ाम में आएगा तो भी सही हो जाएगा।
तो ये चीज़ एक अच्छी है, अगर आपने नहीं पढ़ी है तो आप लोग ज़रूर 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 से पढ़ लीजिएगा। मैं अपने डेली के वीडियोस में यही आप लोग को बताती हूँ कि BPSC का पीवाईक्यू बहुत ही ज़रूरी है पढ़ना। उससे आपको उसका पैटर्न पता चलेगा कि कैसे BPSC क्वेश्चन पूछता है। एंड हिस्ट्री पढ़ने के बाद काफ़ी टाइम तक मैं थक गई थी, तो मैंने सोचा चलो पढ़ लेते हैं, बेड पे थोड़ा सा लेट के पढ़ाई कर लेते हैं। और अभी मैं बिहार का वही जीके पढ़ रही थी। एंड इसमें मैं आज पढ़ी हूँ बिहार का वन स्थिति रिपोर्ट जो 2021 में आया था, ये सत्रहवीं रिपोर्ट थी। तो इसमें मैं आपको कुछ टॉपिक बता दे रही हूँ, ऐसे पॉइंट वाइज आप लोग याद कर लीजिएगा, मैं भी एक क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये सत्रहवीं रिपोर्ट थी और बिहार में वनावरण और वृक्षावरण दोनों दस दशमलव तीन दो परसेंट हैं, जिसमें वनावरण सात दशमलव आठ चार है एंड वृक्षावरण दो दशमलव चार आठ है। और सबसे ज़्यादा वन वन क्षेत्र जो हैं, सबसे ज़्यादा खुले वन हैं, देन मध्यम घने वन है, उसके बाद अति सघन वन है। और सबसे ज़्यादा अगर बात कर लें वन कहाँ पे पाए जाते हैं क्षेत्रफल के आधार पर, तो फिर कैमूर हैं, दूसरे नंबर पे पश्चिमी चंपारण, उसके बाद रोहतास है। और सबसे कम क्षेत्र कम क्षेत्रफल के आधार पर वन कहाँ पाए जाते हैं तो शेखपुरा, अरवल, जहानाबाद। और अगर क्षेत्रफल प्रतिशतता के आधार पे बताएं तो कैमूर, जमुई, नवादा, मतलब क्षेत्रफल में और वैसे परसेंटेज दोनों में कैमूर है। और सबसे कम वाले में उसमें तो उसमें भी शेखपुरा था, इसमें भी शेखपुरा है। और सबसे ज़्यादा वृद्धि कहाँ हुई है तो बांका में हुई है, और सबसे ज़्यादा कमी हुई है तो कैमूर में हुई है। यही सब है, ये सब आप लोग याद कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और ये वाला तो मैंने पढ़ा था, एक जगह पूछा था BPSC के पीवाईक्यू में कि वन का क्षेत्र कौन सा सबसे ज़्यादा है, कौन सा सबसे कम है, तो मैंने बताया खुला वन, मध्यम घने वन एंड अति सघन वन, ये ऐसे हैं, मतलब खुला वन सबसे ज़्यादा, उसके बाद मध्यम सघन, अति सघन। याद कर लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं भी अगर एग्ज़ाम में आ जाए तो आप मुझे याद करो। उसके बाद फिर मैं किचन में आती हूँ घी बनाने के लिए एंड काफ़ी सारी मेहनत करने के बाद घी बन रहा है। और यहाँ पे मेरा करंट अफेयर चल रहा था जनवरी से लेके जून तक का, मैंने डाउनलोड कर रखा था, ढाई ढाई घंटे की वीडियो है, इसको मैंने पढ़ी, पूरी तो नहीं पढ़ी थी लेकिन जब तक घी बना था तब तक मैंने पढ़ी थी। देन उसके बाद मैं आ जाती हूँ वही बिहार का वही BPSC पीवाईक्यू पढ़ने। एंड फ्रेंड्स अभी मैं केमिस्ट्री पढ़ रही थी, केमिस्ट्री में कार्बनिक वाला पढ़ा मैंने, फिर अकार्बनिक पढ़ा एंड मैंने पढ़ा, लेकिन आज भी मेरा केमिस्ट्री ख़त्म नहीं हुआ था। तो अभी देखो कब तक चलता है, मैं ज़्यादा चैप्टर तो नहीं कर पाई, बट पता नहीं क्यों अब जैसे मोबाइल बहुत ज़्यादा मैं चला रही हूँ, क्या मोबाइल से थोड़ी दूरी बना के रखती हूँ, फिर भी हो जाता है कि अब बहुत कम मोबाइल में देखने का मन करता है, उतना ज़्यादा मन ही नहीं करता मोबाइल से पढ़ लूँ। देन उसके बाद मैंने इसको पढ़ने के बाद फिर अपने लिए बनाया आलू, क्योंकि आज फास्ट था। इसमें मैं मूंगफली डाल के खाऊंगी मिर्च के साथ। देन इसको करने खाने के बाद फिर मैं एक मॉक टेस्ट देती हूँ। सॉरी फॉर दैट, क्योंकि आज मैंने दूसरे फ़ोन से रिकॉर्ड नहीं किया था, तो मैंने ऐसे ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा रखी थी। मैंने सोचा क्वेश्चन भी आ जाएगा, बट पता नहीं क्यों क्वेश्चन ही नहीं आ रहा है, बट बस ऑप्शन ही आ रहे हैं। तो आपको मेरे मार्क्स दिख जाएंगे, ऐसा तो है इसमें थोड़ा सा। अगर इसमें क्वेश्चन भी रहते तो अच्छा रहता। तो आज जो मेरे मार्क्स हैं वो कल से थोड़े से कम हैं, क्योंकि आज जो मैथ था उसमें मेरे थोड़े से क्वेश्चन गलत हो गए थे। तो मेरे मार्क्स बने हैं इकहत्तर, तो ठीक ठाक हैं, अगर इतने भी आ जाते हैं तो भी कोई बात नहीं। और उसके बाद फिर मैं बहुत बोर फील कर रही थी इतना पढ़ाई करने के बाद, और आज दिन में भी मैंने आराम नहीं किया था। तो फिर इवनिंग के टाइम पे मैंने कई जगह फ़ोन करके बात करा सबसे, उसके बाद मुझे थोड़ा रिलैक्स मिला। उसके बाद फिर मैं आई रूम में, तो थोड़ा सा खाना खाई, फास्ट वाला मैंने बनाया था। उसके बाद पढ़ाई करने लगी बिहार का करेंट अफेयर। तो बस यहीं पे मेरा व्लॉग ख़त्म होता है, और मेरे व्लॉग को ढेर सारा प्यार दीजिएगा, और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, और आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं ये भी ज़रूर भेजिएगा मुझे। एंड मिलेंगे अब आप आपसे नेक्स्ट वीडियो में। एंड आप भी अपनी पढ़ाई करते रहिए, और जो भी मैराथन वगैरह है, अगर आपको पूछना है कि मैंने कहाँ कहाँ से सारे सब्जेक्ट अपने कवर किए हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी कि मैंने हाँ यहाँ से करे हैं, तो आप लोग भी वहाँ से कर सकते हैं। वैसे मैंने अपने पुराने वीडियो में बताया है कि मैंने कहाँ कहाँ से करे हैं, अगर आपको जानना है तो आप मुझसे फिर से पूछ सकते हो।